वाडी में मेडिकल स्टोर पर क्राइम ब्रांश ने चापा मारा दो मेडिकल स्टोर पर कारवाई भी की गई है जीले में कोरोना के कारें सरकार ने जिवनावशक वस्तों को MRP से जादा बेशने पर कारवाई के आदे जारी किये है बावजुद वाडी में दुकांदार वा मेडिकल स्टोर्स जादा दामों पर बेशने से शुक्रवार की दो पर दो बजे करिब वाडी के दो मेडिकल स्टोर्स पर कारवाई करने की जानकारी क्राइम के P.I.A. मुकतार दाउच शेक ने दी है प्राप जानकारी के अनुसार वाडी में मेडिकल स्टोर्स से जादा दामों में मास्क व सैनिटाइजर बेशने की जानकारी मिलते ही वाडी में जिवनावशक वस्तोय मिलने की दुकाने खुली है दुकानदार ग्राहकों से MRP से ज़्यादा दामों पर वस्तोय बेच रहे है मेडिकल स्टोर्स में भी ज़्यादा दामों पर मास्क सेनिडाइजर बेचा जा रहा है शुकरवार को अचानक रेट पढ़ने से वाडी के मेडिकल क्षेतर में हड़कम मचा दो मेडिकल से 25 मास्क वरामत के गए वाडी के नागरिकों से ज़्याद अदामों पर जिवनावशक वस्तों को बेचने की जानकारी दे बेचने वाले दुकांदार पर कारवाई की चेताव ने दी गई वैद मानक मापन निरिक्षक उमेश गौर क्राइम पियाए मुक्तार दाव शेक ने दी दोनों मेडिकल स्टोर के मालक को वाडी थाने में लाया गया धारा 188 के तहत मामला दर्च किया गया पाच हजार का जुर्माना भी होने की जानकारी शेक ने दी है इसका आरवाई को एपियाई संकित चोधरी प्रकाशवान खड़े राहूल इंगोले मंगेश मडावी वसंता चोरे नरेश सहारे ने अंजाम दिया है मैं पुरुष निरिक्षेक मुक्तार शेक वाड़ी परसर में कुछ मेडिकल्स पर जो फेस मास्क है अभी कोरोना के लिए जो यूज कर रहे है लोग ज्यादा तर फिरीपी है उसमें मेडिकल्स किया उसको तो इसका जो गवर्मेंट ने है कुछ नोटिफिकेशन इसू किय इसन आग चाहिए जिसमें कि जो जो प्ली का we canड़़ और जो प्ली काजमा से ह हो i úlis यहांओ कि यहां पे जो है कि उसमाक को 30 रुगशे है जो की बहुत ज्यादा है उसकेशाओ प्राफ्च्ण कमाने का वह सवच रहे हैं करके तो इसलिए हमको एक डेकॉइ बेचके मेड और दोनों पर हमने ECX के तहद, हमारे साथ में वेट एंज में इंस्पेक्टर है, फूर्ड ओ इंस अप्ला है और हमारे साथ में और भी दूसरे एंसपेक्टर वगरे हैं तो हमने इसके अंबर कारवई की हैं हम लोगोंने तो यह जो है कैसे के सेक्ट कारवई रही है आज की और दो केसिस हमने किये वाडी परिसर केंदर और हमारा ये लोगों से आवान है कि ऐसी चीजे जो आज की तारिक में जो करूना वाइरस के वेशे जो लोग पीडित है और उनके लिए जो ये चीजे एसेंशेल है वो चीजों का कम से कम ध्यान रखते हुए इसी चीजों का रे उसकी इसाब से देना चाहिए अगर आपको कोई ऐसा को मेडिकल वाला बोलता है कि वह आपको से लगता है कि ज्यादा लग रहे हैं इसके उपर 15 रुपे की चीज अगर 30 रुम बेच रहे हैं तो आप जो है कि हमारे जो क्राइम यूनिट जो है या कोई भी पूलिस टेशन जो नागपूर का है वहाँ पर आप डारिकली कॉंटेक कर सकते और उनके उपर एक्षिन ले जाएगी आज हम लोगों ने दतवाडी एरिया में मेडिकल शौफ की रेट की हमें इस एरिया से काफी कंजुमर की कंप्लेंट मिल रही थी कि जो मास है जो इसेंशल कमोडिटी लेकिन कुछ दुकानदार ब्लैक मार्केटिंग प्रोफिटेरिंग करने के लिए इसको ज्यादा कीमत से ग्राहकों को बेच रहे है तो हमने इसी आज चिकिंग की है हमारे साथ में और विभाग के भी काफी अधिकारी थे तो हमने दो मेडिकल शौप में पाया कि ये 16 रु में ग्राहकों को बिक्री किया जा रहा था तो हमने दोनों एक महालक्ष्मी फार्मा और दुर्सा चिंतामनी मेडिकल स्टोर जो की दत्तवाडी में है इनके दोनों के ऊपर हमारे वैदमापन शर्ष्रकाइदा 2009 और और सुनियम 2011 के अंतरगत करवाई की है और आगे की जार लिए है इन बीसे अन न्यूस के लिए वाड़ी से सुनिल शेटि के साथ अभीशेख पांसे की रिपोर्ट